नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल himayr classes में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 12th कृषि विज्ञान के मॉडल प्रश्न पत्र के बारे में। जैसा कि आपको पता है, हमने पिछली बार भी 2 से 3 मॉडल पेपर हल करवाए हैं, कृषि विज्ञान के और बायोलॉजी के भी करवाए हैं, केमिस्ट्री के भी करवाए हैं। अगर आपने वो वाली क्लासेस, वो वाले मॉडल पेपर अभी तक नहीं पढ़े हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उनको भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो में जाने से पहले यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। इस चैनल पर आपको जेट, icar, सुपरवाइज़र और 12th से संबंधित सारी वीडियो हमेशा के लिए मिलती रहेंगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। जैसा कि आपको पता है कि जो पहला प्रश्न आता है अपना बहुत चयनात्मक होता है, यानी ऑप्शन टाइप होते हैं और इसमें 9 प्रश्न होते हैं पहले वाले प्रश्न में। जिसमें हम अगर पहले प्रश्न की बात करें तो पहला प्रश्न है, गेहूं में किस जैव उर्वरक का उपयोग किया जाता है? Option A azolla, option B rhizobium, option C azotobacter, option D सभी। इसमें जो अपना सही उत्तर है वो है एजिटोबैक्टर। अगले क्वेश्चन की बात करें तो फसल में सिंचाई निर्धारण का आधार है। ऑप्शन ए पत्तियों का तापमान, ऑप्शन बी मृदा नमी, ऑप्शन सी जलमांग, ऑप्शन डी सभी। तो यहाँ जो अपना राइट आंसर है वो है सभी। आगे अगर बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है, सिंचाई की किस विधि में सर्वाधिक पानी व्यर्थ होता है? ऑप्शन ए बूंद बूंद, ऑप्शन बी फव्वारा, ऑप्शन सी क्यारी, ऑप्शन डी प्रवाह विधि। तो इसमें जो अपना सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी प्रवाह विधि। अगला प्रश्न है, वासालीन खरपतवारनाशी का प्रयोग किस फसल में किया जाता है? ऑप्शन ए बाजरा, ऑप्शन बी उड़द, ऑप्शन सी कपास, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है वो है उड़द, क्योंकि वासालीन का जो उपयोग किया जाता है वो हमेशा दलहनी और तिलहनी फसलों में किया जाता है। आगे अपन बात करें अगले प्रश्न पर तो अगला प्रश्न है, जंगली जई किस प्रकार का खरपतवार है? ऑप्शन ए एक वर्षीय, ऑप्शन बी द्विवर्षीय, ऑप्शन सी बहुवर्षीय, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो यहाँ जो जंगली जई की अगर हम बात करें तो ये द्विवर्षीय खरपतवार है। ध्यान रखना, जिस खरपतवार के नाम के आगे जंगली लगा हुआ हो ज़्यादातर वो खरपतवार किस प्रकार के होते हैं? जंगली प्रकार के, यानी वो द्विवर्षीय प्रकार के होते हैं। आगे अगर अपन बात करें अगले प्रश्न की तो अगला और छठवां जो अपना प्रश्न है वो है, अमरूद की कौन सी किस्म को सरदार के नाम से जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। ऑप्शन ए एल उनचास, option B Lalit, option C Taiwan, option D Pant Prabhat. यहाँ जो अपना राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए एल उनचास। अगला प्रश्न है, रंगहीन पदार्थों का परिरक्षण किसके द्वारा किया जाता है? Option A sulphur dioxide, Option B K M S, option C sodium benzoate, option D A व बी दोनों। तो दोस्तों यहाँ बता दूं जो सल्फर डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड और के एम एस जैसा कि हम कहते हैं उसको पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड, तो पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड में सल्फर डाइऑक्साइड ही परिरक्षण का कार्य करती है, इसलिए इसमें डी ऑप्शन सही है, ए और बी दोनों। आगे हम बात करें अगला प्रश्न, तो अगला प्रश्न है जलेबी आकार की सींग वाली नस्ल है। Option A Mehsana, option B Bhadawari, option C Murrah, option D Surti. तो यहाँ जो अपना राइट आंसर है वो है मुर्रा। आगे हम बात करें अगले प्रश्न पर, तो अगला प्रश्न है निम्न में से वायरस जनित रोग है। Option A anthrax, option B F M D, option C surra, option D milk fever. तो यहाँ जो अपना राइट आंसर है वह एफ एम डी यानी खुरपका मुंहपका। और जो खुरपका मुंहपका रोग है वो कैसा होता है, वो वायरस जनित होता है। आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्न पर, और अपना जो अगला प्रश्न है वो दूसरा है। पहले प्रश्न के नौ नौ प्रश्न हमने हल कर लिए और दूसरे प्रश्न की बात करते हैं जिसमें हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। जैसे पहले अगर हम बात करें वी ए एम पादपों को खाली जगह प्रदान करने वाला जैव उर्वरक है। तो जो वी ए एम है वो पादपों को फास्फोरस तत्व प्रदान करने वाला जैव उर्वरक है, यानी ये पादपों को क्या प्रदान करता है, फास्फोरस तत्व प्रदान करता है। दूसरा है खाली जगह बीमारी पशुओं में मनुष्यों से हो जाती है, यानी खाली जगह बीमारी पशुओं से मनुष्यों में हो जाती है। तो यह है एंथ्रेक्स, यानी जो एंथ्रेक्स बीमारी है वो पशुओं से मनुष्यों में भी हो जाती है। अगला है तीसरा, पशुओं में नस्ल सुधार करने के लिए देसी मादाओं को खाली जगह विधि से गर्भित कराया जाता है। तो यहाँ जो राइट आंसर है वह कृत्रिम गर्भाधान। कौन सी विधि से? कृत्रिम गर्भाधान। आगे हम बात करें अगला प्रश्न, नॉर्थ वॉर ने जैविक खेती के लिए खाली जगह शब्द का प्रयोग किया। तो यहाँ आएगा ऑर्गेनिक फार्मिंग, यानी नॉर्थ वॉर ने जैविक खेती के लिए किस शब्द का प्रयोग किया? ऑर्गेनिक फार्मिंग शब्द का प्रयोग किया। आगे हम बात करते हैं तीसरे प्रश्न पर, और यहाँ लिखा हुआ है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द या एक पंक्ति में दीजिए। इसमें जो पहला प्रश्न है वो है गेहूं की फसल में कौन से खरपतवारों का प्रकोप होता है। तो आपको गेहूं की फसल में होने वाले खरपतवारों के नाम बताने हैं। जैसे सबसे मोस्टली अगर हम बात करें तो कौन सा हो गया, गेहूं सा हो गया, उसके बाद बथुआ हो गया, दूबघास हो गई, कटीली हो गई। आपको तीन से चार खरपतवारों के नाम बताने हैं। आगे हम दूसरी बात करें, शुष्क खेती को परिभाषित कीजिए। यहाँ आपको शुष्क खेती की परिभाषा लिखनी है। ऐसे स्थानों पर खेती करना जहाँ वर्षा से प्राप्त जल की मात्रा वाष्पीकरण की अपेक्षा कम होती है, शुष्क खेती कहलाती है। या हम अपनी भाषा में बात करें तो कम वर्षा वाले क्षेत्रों में फसल उत्पादन करना क्या कहलाता है, शुष्क खेती कहलाती है। जैसे राजस्थान में क्या होती है, शुष्क खेती होती है।
आगे हम तीसरे प्रश्न की बात करें तो तीसरा प्रश्न है, राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? ये आपको सभी को पता है और ये पहले भी मैंने एक मॉडल पेपर में पूछ रखा है। तो यह है पाँच सौ पिचहत्तर एम एम। राजस्थान की जो औसत वार्षिक वर्षा है वो कितनी है? पाँच सौ पिचहत्तर एम एम। अगर आप सेंटीमीटर में लिखना चाह रहे हो तो सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है, फाइलोडी रोग का प्रकोप किस फसल में होता है? फाइलोडी रोग का प्रकोप किस फसल में होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये होता है तिल में। जो फाइलोडी रोग है वो तिल में होता है और ये रोग माइकोप्लाज्मा के द्वारा होता है। आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्न की, और अगले प्रश्न पर जाने से पहले यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और एक बार दोस्तों के लिए शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम बात करते हैं अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न है, विग्ना साइनेंसिस किस फसल का वानस्पतिक नाम है? विग्ना साइनेंसिस किस फसल का वानस्पतिक नाम है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है लोबिया या चवला। किसका है? लोबिया या चवला। अगला प्रश्न है, ब्लांचिंग किसे कहते हैं? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो आठवां प्रश्न है ब्लांचिंग। अब ब्लांचिंग क्या होती है? जब हम डिब्बाबंदी करते हैं तो डिब्बाबंदी करते समय फलों को तीन से चार भागों में काटकर गर्म पानी में उबालकर पुनः ठंडा करते हैं। अब गर्म पानी में उबालकर पुनः ठंडा करने की क्रिया क्या कहलाती है? ब्लांचिंग कहलाती है। ऐसा करने से क्या होता है, एक तो फलों का रंग यथावत रहता है और दूसरा फलों का स्वाद यथावत बना रहता है। आगे हम बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है, गलघोंटू रोग में कौन सा टीका लगाया जाता है? अब गलघोंटू रोग को क्या कहते हैं हम? हीमोर्जिक सेप्टीमिया। क्या कहा जाता है? हीमोर्जिक सेप्टीमिया। यानी तो यहाँ जो टीका लगता है वो लगता है एच एस वैक्सीन का। किसका टीका लगाया जाता है? एच एस वैक्सीन का टीका लगाया जाता है। आगे हम बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है, आई सी डी पी का पूरा नाम क्या है? आई सी डी पी का पूरा नाम क्या है? अगर हम आई सी डी पी की बात करें तो इसका पूरा नाम होता है समन्वित पशु विकास परियोजना, इंटीग्रेटेड कैटल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, समन्वित पशु विकास परियोजना। ये हमारा जो अ खंड था वो पूरा हो गया। अब दूसरी हम बात करें खंड ब, और खंड ब के जो भी प्रश्न होंगे वो डेढ़ डेढ़ नंबर के होंगे, यानी एक पॉइंट पाँच नंबर मिलेगा तुम्हें हर प्रश्न पर, और इसका जो आंसर कम से कम तीन लाइनों में आपको देना होगा। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें मृदा क्षरण को रोकने के उपाय लिखिए। मृदा क्षरण को रोकने के उपाय, तो अगर हम मृदा क्षरण के रोकने के उपाय की बात करें तो सबसे पहला उपाय हो जाएगा वृक्षारोपण, दूसरा उपाय हो जाएगा पलवार या मल्चिंग, तीसरा उपाय हो जाएगा ले फार्मिंग या घासों की खेती। कोई भी तीन पॉइंट आपको इसमें लिख देने हैं। आगे हम बात करें उत्तम बीज के क्या-क्या गुणधर्म होते हैं। उत्तम बीज के क्या-क्या गुणधर्म होते हैं, तो नंबर फर्स्ट, उत्तम बीज जो होते हैं वो समान आकार के और चमकीले होते हैं।
दूसरी अगर हम बात करें उत्तम बीजों की आनुवांशिक शुद्धता अधिक होती है। उत्तम बीजों की जो भौतिक शुद्धता होती है वो अधिक होती है। उत्तम बीज रोग व कीटों के प्रकोप से रहित होते हैं, इनमें रोग और कीटों का प्रकोप नहीं होता। और उत्तम बीज समान आकार के होते हैं। यानी कोई भी तीन गुणधर्म आपको लिखने हैं। आगे हम बात करें अगला प्रश्न, भारत में फल व सब्जी उत्पादन की वर्तमान स्थिति लिखिए। टिपिकल पड़ता है बच्चों को ये प्रश्न, लेकिन काफ़ी सरल है। आपको क्या लिखना है, भारत में फल और सब्जी उत्पादन की वर्तमान स्थिति। अगर हम वर्तमान में भारत को फल या सब्जी उत्पादन में देखें तो विश्व में भारत का दूसरा स्थान है। और भारत में सबसे ज़्यादा जो फल एवं सब्जी उत्पादन होता है वो कहाँ होता है, पश्चिमी बंगाल में होता है। अगर हम फल उत्पादन की बात करें तो महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में होता है। अगर हम भारत में सब्जी की आवश्यकता की बात करें तो 300 ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन है। ऐसे फलों की आवश्यकता की बात करें तो 80 से 120 ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन है। कोई भी तीन लाइन आपको बना करके इसमें लिख देनी है। अगले प्रश्न की बात करें, सातवां प्रश्न, फल एवं सब्जियों से प्राप्त विटामिन एवं उनके स्रोतों के नाम लिखिए। इसमें आपको क्या करना है, एक तीन लाइन का छोटा सा चार्ट बनाना है, चार लाइन का। उसमें एक तो क्रम संख्या का कॉलम बनाना है, एक विटामिन का कॉलम बनाना है, एक स्रोत का कॉलम बनाना है। क्रम संख्या में आप चार क्रम संख्या डाल दो, विटामिन वाले में डाल दो vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, और स्रोत वाले में डाल दो विटामिन ए के स्रोत क्या क्या हैं, जैसे पपीता है, पीले जो रंग के फल होते हैं वो विटामिन ए के स्रोत हैं। विटामिन बी के स्रोत में हरी सब्जियां डाल दो, हरी पत्तेदार सब्जियां। और विटामिन सी है उसमें आप संतरा, नींबू है ये डाल दो। बचा विटामिन डी वो सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होती है। तो ये तीनों चारों चीज़ आपको उसमें लिखनी है। आगे हम बात करें अगला प्रश्न, तो अगला प्रश्न है बगीचा लगाने की कंटूर विधि के लाभ लिखिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किताब में शायद इस तरह से नहीं दे रखा है। बगीचा लगाने की कंटूर विधि के लाभ, तीन लाभ आपको बताने हैं। अगर हम पहले लाभ की बात करें तो कंटूर विधि क्या होती है, जब हम पहाड़ों पर बगीचा लगाते हैं तो एक तो क्या हो गया कि इस विधि द्वारा पहाड़ों पर वृक्षारोपण या बगीचा लगाया जा सकता है। दूसरे लाभ की बात करें, इस विधि द्वारा बगीचा लगाने पर मृदा का क्षरण नहीं होता है। तीसरी विधि की बात करें, इस विधि द्वारा बगीचा लगाने पर अधिकतम लाभ प्राप्त किया जा सकता है। तो ये क्या हो गए, इसके तीन लाभ हो गए। आगे हम बात करें अगला प्रश्न, तो अगला प्रश्न है गाय की दुधारू नस्ल कौन कौन सी है। आपको तीन नस्लों के नाम लिखने हैं केवल इसमें। गाय की दुधारू नस्ल कौन सी, सबसे मोस्ट अगर हम बात करें साहिवाल, दूसरी बात करें गिर, तीसरी अगर हम बात करें राठी, यानी कोई भी तीन नस्ल आपको इसमें बतानी है। अगला प्रश्न है सी एन अनुपात का क्या महत्व है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नौवें चैप्टर से लिया गया है। सी एन अनुपात का क्या महत्व है, तो सबसे पहले अगर हम सी एन अनुपात की बात करें तो क्या होता है, जो पादप होते हैं या फल वृक्ष होते हैं उनमें कार्बन और नाइट्रोजन का जो अनुपात होता है वो क्या कहलाता है? सी एन अनुपात कहलाता है। अगर पादप में कार्बन की अधिकता है तो कार्बन या इसके यौगिकों की अधिकता होने पर क्या होता है? फलन होता है, यानी फलन अधिक होगा। और अगर नाइट्रोजन की अधिकता होगी तो क्या होगी? वानस्पतिक वृद्धि अधिक होगी। ये क्या है? इसका महत्व है। अगला प्रश्न है, गाय की थार पारकर नस्ल की कोई तीन विशेषता लिखिए। आपको क्या बताना है? गाय की थार पारकर नस्ल की कोई तीन विशेषता बतानी है। अगर हम सबसे पहली विशेषता की बात करें तो इस नस्ल के पशुओं का रंग कैसा होता है? सफ़ेद होता है। दूसरी अगर हम बात करें, ये पशु राजस्थान में कहाँ पाए जाते हैं? जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, इन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तीसरी अगर विशेषता की बात करें, इन पशुओं का जो शरीर होता है वो मध्यम होता है और सींग लंबे होते हैं। ये क्या होगी? इनकी कोई भी तीन विशेषताएं हो गई। आगे हम बात करें अगले प्रश्न पर, तो अगला जो प्रश्न है अपना बारहवां वो है जमुनापरी बकरी की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। यहाँ आपको जमुनापरी बकरी की विशेषता लिखनी है। पहली विशेषता क्या होगी? ये बकरी की सबसे भारी या वजनदार नस्ल है। दूसरी विशेषता क्या होगी? इस बकरी की नाक पर रोमन बाल पाए जाते हैं। तीसरी विशेषता क्या होगी? इस बकरी के जो पिछले पैरों पर लंबे बाल पाए जाते हैं। तीन विशेषता हो गई। आगे हम बात करें ऊंट प्रबंधन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अब ऊंट प्रबंधन में आपको क्या बताना है? ऊंट का आवास, ऊंट को पानी की आवश्यकता, ऊंट को नमक की आवश्यकता, ये तीनों चीज़ें मिला करके लिखनी है। जैसे ऊंट का आवास कितना होना चाहिए, ऊंट को खुले क्षेत्र में रखा जाता है, ये चीज़ आप जानते हो। ऐसे ही आपको तीन चार लाइनें इसमें बना करके आपको लिखनी है। आगे हम बात करें भैंस की भदावरी नस्ल की उपयोगिता एवं उत्पत्ति स्थान लिखिए। इसमें दो चीज़ें बतानी है, भदावरी नस्ल की उपयोगिता। तो उपयोगिता क्या है? इसके दूध में सर्वाधिक तेरह परसेंट वसा पाई जाती है, इसलिए इस नस्ल का उत्पादन घी उत्पादन या वसा के उद्देश्य से किया जाता है। उत्पत्ति स्थान की बात करें तो इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है? भदावर उत्तर प्रदेश से हुई है, यानी वो जो भदावर क्षेत्र उत्तर प्रदेश है वहाँ से इसकी उत्पत्ति हुई है। आगे हम बात करें अगला प्रश्न, राजस्थान में दुग्ध विकास की क्या संभावनाएं हैं? राजस्थान में दुग्ध विकास की क्या संभावना है? आपको तीन पॉइंट लिखने हैं और आगे राजस्थान की जो स्थिति है वो अपनी भाषा में आपको बतानी है कि क्या-क्या संभावनाएं राजस्थान में दूध उत्पादन की हो सकती हैं। ये तो हमारे ब खंड के प्रश्न हो गए। अगला खंड आता है स, जिसमें तीन तीन नंबर के आपको तीन प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें वर्मी कंपोस्ट क्या है, वर्मी कंपोस्ट के अवयव एवं बनाने की विधि लिखिए। अब वर्मी कंपोस्ट क्या है आप जानते हो कि केंचुए द्वारा मृदा को खाकर जो खाद तैयार की जाती है वो क्या कहलाती है? वर्मी कंपोस्ट कहलाती है। और वर्मी कंपोस्ट के अवयव की बात करें तो वर्मी कंपोस्ट किससे बनाया जाता है? फसल अवशेष, गोबर और केंचुए, तीन चीज़ें इसमें मिलाई जाती हैं। आगे हम बनाने की विधि की बात करें तो सबसे पहले क्या बनाते हैं? बेड बनाते हैं, उचित आकार की बेड। बेड में फिर क्या डालते हैं? नीचे फसल अवशेष, फसल अवशेषों के बाद गोबर, फिर फसल अवशेष, फिर गोबर। इस तरह से बेडों को ऊपर तक भर दिया जाता है और उसमें बीच में क्या छोड़ देते हैं? केंचुए छोड़ देते हैं और लगातार पानी देते रहने के पश्चात लगभग साठ दिन में गोबर की खाद तैयार हो जाती है। तो ये चीज़ आपको इसमें लिखनी है। आगे हम बात करें अगला प्रश्न जो मैंने पिछले मॉडल पेपर में भी दिया था कि जेली क्या है, उत्तम जेली के गुणधर्म लिखिए, जेली बनाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अब जेली क्या है?
पेक्टिन युक्त फलों के रस को चीनी के साथ पकाकर तैयार किया हुआ पदार्थ क्या कहलाता है? जेली कहलाती है। अगर हम जेली के गुणधर्मों की बात करें तो उत्तम जेली कैसी होती है? चमकदार होती है, पारदर्शक होती है, जिस बर्तन में रखा जाता है उस बर्तन का आकार ग्रहण कर लेती है और समान सतह पर काटने पर दो समान सतहों में विभाजित हो जाती है। अब एक चीज़ है, इसमें जेली बनाते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, तो क्या-क्या सावधानी रखनी है? एक तो जेली को धीरे-धीरे पकाना चाहिए, दूसरा चीनी दो या तीन बार में डालनी चाहिए। ये दो मुख्य सावधानियाँ हैं। आगे हम बात करें अगला प्रश्न, पशुओं में एंथ्रेक्स रोग के लक्षण, रोग कारक एवं रोकथाम के उपाय लिखिए। अब आपको क्या लिखना है, पशुओं में एंथ्रेक्स रोग के लक्षण। एंथ्रेक्स रोग में पशुओं के लक्षण क्या-क्या होते हैं? कोई सा भी पशु रोग हो, दुग्ध ज्वर को छोड़कर सारे पशु रोगों में पशुओं के शरीर का तापमान सामान्य से बढ़ जाता है। तो पहला लक्षण क्या हो गया, पशुओं के शरीर का तापमान सामान्य से बढ़ जाता है। दूसरा, पशु की सांस फूलने लगती है। इस रोग में क्या होता है, पशु की सांस फूलने लगती है। तीसरा, तीन से चार दिन में पशु की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तीन लक्षण लिख दिया आपने। रोग कारक आपको लिखना है। रोग कारक क्या होता है, वेसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु के द्वारा ये रोग होता है। रोकथाम के उपाय आपको क्या लिखने हैं? रोकथाम बिल्कुल सिंपल है, सारे रोगों में लगभग समान होती है। एक तो जहां आपका रोगी पशु बंधा है उस पशु के आसपास दूसरे स्वस्थ पशु नहीं बांधने चाहिए, या रोगी पशु को सामान्य पशु से अलग बांधना चाहिए। दूसरा, रोगी पशु का जो झूठा भोजन है वो स्वस्थ पशु को नहीं खिलाना चाहिए। तीसरी अगर हम बात करें तो अगर जो पशु रोगी है उसकी जो स्थान है वो मर गया है तो उसके स्थान पर क्या करना चाहिए, हमें ताप उपचार करना चाहिए, यानी हल्की सी कोई तूरी वगैरह या घास डालकर उसको जला देना चाहिए। आगे हम बात करें अगला प्रश्न है उन्नीसवां प्रश्न, उड़द की वैज्ञानिक खेती का वर्णन निम्न बिंदुओं के आधार पर कीजिए। यानी ये जो प्रश्न है द खंड के, ये आपको प्रश्न पूछे जाएंगे चार चार नंबर की, और दो ही प्रश्न ये एग्जाम में आते हैं। जैसे उड़द की वैज्ञानिक खेती का वर्णन निम्न बिंदुओं के आधार पर कीजिए। इसमें क्या है, आपको उड़द का वानस्पतिक नाम बताना है, चार उन्नत किस्म बतानी है, और बीज दर एवं बीज उपचार और प्रबंधन। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में ये बता रखा है, ये प्रश्न वही सेम है पीछे की वीडियो वाले। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके हमें बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आपको PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दे रखी है, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, तो वहाँ आपको PDF मिल जाएगी। Thank you.